Hello friends, welcome to our channel the value knowledge, जिसमें हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नॉलेज लेके आते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, और वो है दोस्तों फांसी की सज़ा देने के बाद Pen की nib क्यों तोड़ी जाती है। और दोस्तों, अगर आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो हो सकता है क्वेश्चन आपको इंटरव्यू या फिर एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो ये सारी जानकारी आप अच्छे से याद करके रखो। तो दोस्तों, आपने अक्सर मूवीज़ में या फिर कहीं पर भी न्यूज़पेपर या फिर videos में देखा होगा कि फांसी की सज़ा देने के बाद जज जो है वो Pen की nib तोड़ देते हैं। तो वो ऐसा क्यों करते हैं, इसके पीछे क्या लॉजिक है? तो दोस्तों, सबसे पहला तो चीज़ ये है कि जब ये चीज़ होती है, यानी आपने देखा होगा इंडियन लॉ के तहत इंडिया इंडिया का लॉ ऐसा है दोस्तों जहाँ पे फांसी की सज़ा जो है वो बहुत ही एकदम से एकदम रेयरेस्ट से रेयरेस्ट ओकेजन पे दी जाती है, यानी एकदम ऐसे घिनौने काम जिन्हें जिसने किया रहेगा उसको दी जाती है। और ज़्यादातर जजेस यानी ज़्यादा जो ज़्यादातर जो वहाँ पे जूरीज रहती है वो ये अवॉइड करती है कि किसी को फांसी की सज़ा दी जाए। तो दोस्तों, इंडिया में ऐसा लॉ है, यानी ऐसा एकदम रेयरेस्ट केसेस में ही ऐसा होता है। और जब भी ऐसा होता है दोस्तों, तो जजेस जो है वो पिन की नीब जो है वो तोड़ देते हैं और वो अपना एक एक जो है वो अपना इमोशन जाहिर करते हैं कि हमें भी इसका दुख हुआ है और हम ये जो दुख है ये Pen की nib तोड़ के जाहिर कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा एक चीज़ ये भी होती है कि जो भी Pen जो है वो वो जो है यूज़ किया गया है वो उस पर्टिकुलर डेथ सेंटेंस के लिए यूज़ किया है दोस्तों, और उसका इस्तेमाल वापस ना हो, यानी ऐसा घिनौना काम वापस ना हो, ऐसी नौबत वापस ना आए, किसी को डेथ सेंटेंस देनी पड़े, इसके वजह से वो Pen की nib जो है वो तोड़ी जाती है और वो Pen कभी भी वापस यूज़ नहीं करते हैं। तो दोस्तों, ये तो हो गई पहली चीज़। अभी अगर हम थोड़ा सा हिस्ट्री में जाए तो ये जो पर्टिकुलर जो ट्रेडिशन है दोस्तों Pen की nib तोड़ने का डेथ सेंटेंस के बाद, ये तो दोस्तों ब्रिटिश काल से चला आ रहा है। और काफ़ी ऐसे ओकेजन्स थे दोस्तों, जैसे नथुराम गोडसे के केस में भी ऐसा हुआ था दोस्तों, जब जब जज ने ऐसी उनकी जो सुनवाई की थी, उनको डेथ सेंटेंस दिया था, उनकी फांसी उनको फांसी की सज़ा सुनाई थी, तब भी ऐसा हुआ था कि जो जजेस थे जजेस जो थे उन्होंने Pen की nib जो थी वो तोड़ दी थी। लेकिन दोस्तों, अगर हम बात करें कोई ऐसा कंपल्शन है यानी ऐसा रूल है क्या जजेस को कि ऐसा करना ही पड़ता है, तो ऐसा नहीं है दोस्तों। ये तो सब डिपेंड करता है वो पर्टिकुलर जज के ऊपर और उस टाइम पे वो कौन सा Pen यूज़ कर रहा है। क्योंकि दोस्तों, अगर हम आज की तारीख की बात करें तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर जज जो है वो सेंटेंस देने के टाइम जो nib का Pen है वही यूज़ कर सकता है। अगर वो बॉल पेन यूज़ करता है दोस्तों तो ऐसा नहीं होता है कि वो Pen की वो बॉल पेन की nib तोड़ना तो बहुत मुश्किल है दोस्तों, क्या क्योंकि वहाँ पर रिफिल आती है, तो उस टाइम पर ऐसा नहीं होता है दोस्तों। तो ये सब डिपेंड करता है दोस्तों जज के ऊपर, वो क्या सोचता है और वो कौन सा Pen इस्तेमाल करता है डेथ सेंटेंस के टाइम। अगर उसने nib का Pen वो यूज़ करता है दोस्तों तो वो वो अपने हिसाब से वो डिसाइड करते हैं कि उन्हें जो Pen की nib जो है वो तोड़नी है या नहीं। लेकिन अगर दोस्तों वो ये nib का Pen अगर यूज़ करते हैं, शाही का Pen, तो वो ज़रूर जो है Pen की nib वो तोड़ देते हैं। लेकिन ऐसा कुछ दोस्तों ज़रूरी नहीं है, ऐसा कुछ लॉ नहीं है कि ऐसा करना ही चाहिए दोस्तों। ये तो सब डिपेंड करता है सिचुएशन और सिचुएशन के ऊपर और यही सारी चीज़ें हैं दोस्तों। और अभी दोस्तों अभी हमने आपको अच्छे से बता दिया, ये सारी जानकारी अभी अच्छे से आपको पता चल गई कि इसके पीछे क्या रीज़न है, ये क्यों किया जाता है। तो ये मेनली इसी इसी के लिए किया जाता है दोस्तों कि जो एक दुखद घटना हुई है दोस्तों उसे जाहिर करने के लिए ये Pen की nib तोड़ी जाती है और ऐसा वापस ना हो, ऐसे वापस करने की नौबत नहीं आए, इसी की वजह से किया जाता है दोस्तों। और दोस्तों इंडिया में आपने देखा ही होगा दोस्तों, जो जजेस जो है वो अगर कोई भी सुनवाई कर देते हैं दोस्तों तो वो उनको अपना decision जो है वो रिकंसिडर करने का यानी वापस बदलने का हक नहीं है दोस्तों। तो वो Pen की nib तोड़ देते हैं और वो बता देते हैं कि ये हमारा फाइनल decision है। उसके बाद जो भी क्रिमिनल जो क्रिमिनल जो भी रहेगा उसको दोस्तों अपील करने का चांस मिलता है, वो राष्ट्रपति के पास भी जाता है और राष्ट्रपति अगर लगे तो उस decision पे वापस जो है वो रिवर्ट कर सकता है और बदल सकता है। लेकिन दोस्तों जजेस जो है एक बार अगर सुनवाई कर देते हैं तो Pen की nib तोड़ देते हैं और वो बता देते हैं कि अभी हम इस decision को बदल नहीं सकते। तो यही सारी चीज़ें हैं दोस्तों, अभी आपको अच्छे से पता चल गई। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारा ऐसा वैल्यूबल Knowledge शेयर किया है। ये सारा Knowledge आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। हमने टेक्नोलॉजी से लेके हेल्थ तक और करंट अफेयर्स से लेके जीके तक बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर की है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप घर बैठे पैसे कमाना चाहते हो तो हमने आपके साथ कुछ ऐसी website भी शेयर की है जिन पे आप काम करके अच्छी खासी कमाई कर सकते हो। तो दोस्तों हमारे videos रेगुलरली देखते रहो, हमारे videos को लाइक करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे आपको ऐसी वैल्यूबल इन्फॉर्मेशन घर बैठे मिलती रहेगी और आप अपने लाइफ में तरक्की कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो में बस इतना ही था। जल्दी मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, कुछ और इंटरेस्टिंग Knowledge के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you very much.